नमस्कार साथियों, यह लीगल शब्दों पर आधारित डिक्टेशन है जो 80 शब्द प्रति मिनट की गति से दी जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। इस उपबंध से यह दर्शित होता है कि तार यंत्र से तार द्वारा पारेषण के लिए प्रयुक्त या प्रयोक्तव्य ऐसा कोई भी साधित्र उपकरण, सामग्री या यंत्र अभिप्रेत है, बल्कि इसके अंतर्गत वैसा ही यंत्र भी आता है जिसमें विद्युत चुंबकीय उत्सर्जनों, रेडियो तरंगों अथवा हटर्सी तरंगों का प्रयोग किया गया हो। विराम। इस स्पष्टीकरण से यह दर्शित होता है कि इस उपबंध के अंतर्गत क्या आता है। विराम। इस प्रकार तार यंत्र रखने या अनन्य अधिकार केंद्रीय सरकार में निहित किया गया है। विराम। चूंकि तार यंत्र के अंतर्गत न केवल एक सामान्य तार यंत्र ही आता है, बल्कि उसके अंतर्गत टेलीफोन या रेडियो या वायरलेस बेतार पेंट भी आता है, इसलिए इससे यह अभिप्रेत होगा कि तार यंत्र, टेलीफोन और रेडियो रखने का अनन्य अधिकार सरकार को प्राप्त है। विराम। जैसा कि पहले ही कहा जा चुका है, इस विशेषाधिकार को टेलीफोन या रेडियो रिसीवर रखने के प्रयोजन के लिए पर्याप्त रूप से शिथिल कर दिया गया है। विराम। तथापि बेतार रिसीवर का मामला एक बेतार प्रेषण यंत्र की तुलना में पूरी तरह एक भिन्न आधार है। विराम। अधिनियम से यह स्पष्ट है कि एक सामान्य तार यंत्र भी इस अधिनियम द्वारा नियंत्रित होता है जिसके साथ कोई व्यक्ति बेतार के दूसरी ओर बैठे व्यक्ति से बातचीत कर सकता है विराम। रेडियो प्रसारण केंद्र का किसी भी बात के संचार के लिए उपयोग किया जा सकता है क्योंकि उसमें प्रेषण यंत्र और ग्राहक यंत्र रिसीवर के बीच किसी तार की अपेक्षा नहीं होती, जैसी कि बेतार के मामले में आवश्यक होता है विराम। इसलिए यह प्रतीत हो, होगा कि जब तक कि यह उपबंध संविधान के अधिकारातीत न हो तब तक सरकार को पिटिशनर को लाइसेंस अनुज्ञात किए जाने से इनकार करने का अधिकार होगा विराम। इसी प्रश्न की बाद में एक दूसरे दृष्टिकोण से परीक्षा की जाएगी विराम। किंतु फिलहाल यहाँ केवल अधिनियम के प्रति ही निर्देश किया जा रहा है विराम पैरा। जैसा कि ऊपर किए गए विचार विमर्श से प्रकट होता है कि यह विधि सरकार का पिटिशनर को प्रसारण लाइसेंस देने से इनकार करने के लिए हकदार बनाती है विराम। इस प्रकार लाइसेंस प्राप्त करने के लिए पिटिशनर को यह दर्शित करना होता है कि उसके मूल अधिकार का अतिलंघन हुआ है अथवा केंद्रीय सरकार को अनन्य विशेषाधिकार अनुदत्त करते हुए अधिरोपित निर्बंधनों संविधान के अधिकारातीत है विराम। इस प्रश्न का प्रथम पहलू यह है कि क्या प्रसारण का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 19 ब्रैकेट में एक ब्रैकेट में क द्वारा गारंटीकृत वाक और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है विराम। प्रथमतः यह प्रतीत होता है कि वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता का प्रसारण के साथ कोई संबंध नहीं है विराम। इस तथ्य से कि किसी व्यक्ति के पास कोई बेतार प्रेषक यंत्र नहीं है, यह अभिप्रेत नहीं है कि उसके वाक स्वतंत्रता का अतिलंघन हुआ है विराम। तथापि इस संकल्पना की सूक्ष्म परीक्षा करने पर यह प्रकट होता है कि वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता केवल बोलने का अधिकार अथवा मत व्यक्त करने का अधिकार नहीं है, बल्कि इससे यह भी विवक्षित है कि उस भाषा या मताभिव्यक्ति को दूसरों को संसूचित किए जाने की शक्ति भी गारंटीकृत की गई है विराम। यदि किसी व्यक्ति को कारागार की कोठरी में बंद कर दिया जाता है तो वह उस कोठरी में बोल सकने और अपने विचारों को प्रकट कर सकने में समर्थ हो सकता है, किंतु यह नहीं कहा जा सकता कि वह स्वतंत्र बोलने, वाक और स्वतंत्र मत व्यक्त करने के अधिकार का उपयोग कर रहा है विराम। वास्तविक अधिकार वाक और अभिव्यक्ति को दूसरे व्यक्तियों को संसूचित करने का अधिकार है विराम। इसी कारण ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य वाले मामले में यह दलील दी गई थी कि पिटिशनर के निरोध ने उसे उसके वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति स्वतंत्रता के मूल अधिकार से वंचित कर दिया है विराम। अतः इससे अभिप्रेत है कि यदि आपको स्वतंत्र वाक और अभिव्यक्ति का अधिकार प्राप्त है तो आपके स्वतंत्र वाक और अभिव्यक्ति को सभी उपलब्ध साधनों द्वारा दूसरे व्यक्तियों को संसूचित संचार करने का अधिकार भी होगा विराम। इन उपलब्ध माध्यमों में से एक माध्यम प्रसारण केंद्र भी हो सकता है विराम। यह एक समाचार पत्र हो सकता है, लाउड स्पीकर भी हो सकता है, पंपफ्लेट द्वारा भी हो सकता है और यह पुस्तक या अन्य दस्तावेज द्वारा भी हो सकता है विराम। यह सार्वजनिक स्थान पर किसी लोक मंच से बोलना, भाषण करना भी हो सकता है और यह प्रसारण केंद्र से जुड़े एक माइक्रोफोन का उपयोग करके भी हो सकता है विराम। अतः इस शब्द के व्यापक अर्थ में प्रसारण का अधिकार स्वतंत्र वाक के अधिकार के अंतर्गत है विराम। धन्यवाद साथियों।